मुझको पहचान लो, मैं हूँ कौन? Andreo A N D R E O Andreo.
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल।
तीन चार साल से मैं इस चैनल पे वीडियो डाल रहा हूँ एंड अभी भी कुछ लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में एंड्रॉइड लिख देते हैं। अभी क्या हो गया है तुम्हें? एंड्रॉइड सही में मैं बता रहा हूँ, अब एक और इंसान ने अगर एंड्रॉइड लिख दिया, मैं घर में घुस जाऊँगा तुम्हारे। यार एंड्रॉइड नाम थोड़ी यार मेरा, एंड्रियो है, एंड्रियो। एंड्रॉइड भैया, एंड्रॉइड भैया, ये क्या होता है? ओके तो अभी ये वाली बातें साइड में रखते हैं एंड आ चुकी है एक और नॉट योर टाइप की रिएक्शन वीडियो। I know तुम लोगों को यही चाहिए थी, मैं इसीलिए बना रहा हूँ। <laughs> लास्ट वाले वीडियो पे इतने कमेंट किए ना तुम लोगों ने, एक और बनाओ, एक और बनाओ, एंड्रॉइड भाई एक और बनाओ, तो here it is. Okay तो हम लोग सीधा वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो बचपन से ही मेरा मैथ्स बहुत ज़्यादा खराब था। मुझे नाइन्थ क्लास में ही समझ में आ गया था कि मेरा मैथ्स में कुछ नहीं हो सकता।
ओए सर पागल हो गए हो क्या? मैथ्स में एबीसीडी कहाँ से आया? नहीं मैं केस कर दूँगा आप पे। मेरा वकील किधर है? आयु बेटे चुपचाप अपनी जगह पे बैठ जाओ, तुम्हारा कोई वकील नहीं है। अच्छा दो मिनट रुको, अभी बुलाता हूँ।
ओए
कर दिया मैंने मैसेज, आ रहा है।
तुम तुम नहीं। हाँ, हाँ, तुम मुझे कभी नहीं पकड़ सकते।
भाई व्हाट?
अरे लेकिन मैंने तो मज़ाक किया था, ये तो सच में ही भाग गए। सर भी फूट गया होगा रे खिड़की से।
अबे भाई एक तो उसने वो फ़ोन कौन सा निकाला था? धूम चाले धूम चाले धूम।
मैथ्स पर मुझे बचपन से ही भरोसा नहीं था।
ओके
एक बार फिफ्थ क्लास में मैंने नौ का टेबल रटा था, नौ घंटे लगा के। अगले दिन स्कूल गया तो एक एबला बच्चा आके मुझे नौ का टेबल लिखने की ट्रिक बता रहा है।
भाई नौ का टेबल कौन याद करता है यार, तू ऐसे लिख सकता है नौ आठ सात छह पाँच चार तीन दो एक, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ।
अबे
माँ कसम बता रहा हूँ, उस टाइम वो बच्चा बस मुझे नौ का टेबल लिखने की ट्रिक बता रहा था, लेकिन न जाने क्यों उस टाइम वो मुझे मेरे नौ घंटे की मेहनत पे मूतता हुआ नज़र आ रहा था।
भाई
अरे नौ का टेबल कौन याद करता है, इससे तो नौ घंटे में स्टार उत्सव पे शाकला का बूम बूम देख लेता है।
भाई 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 भाई। मेरे को बुरा लगा यार।
मैंने मैथ्स अकेले पढ़ना ही छोड़ दिया, ग्रुप स्टडीज़ ही करता था फिर मैं। और ग्रुप स्टडीज़ ना उन बच्चों के लिए होती है जिन्हें पता होता है कि कौन सा चैप्टर कैसे करना है। ये बच्चे ना अलग ही होते हैं, इनकी कॉपी में मोर का पंख होता है, मोर की कॉपी में इनका पंख होता है। इन्हें पता है कि इन चीजों का हमारे जीवन में क्या उपयोग है। ये लोग अपने सबसे क्लोज दोस्त को भी पूरा नाम लेके बुलाते हैं।
भाई ये तो मुझे आज तक नहीं पता।
युवराज राजेश पाटीदार इधर आओ। हाँ भाई मेरे से ही काम है ना कि बाप को भी बुला के लाना पड़ेगा।
अबे
ये वो बच्चे होते हैं जो घर में भी स्कूल यूनिफॉर्म में बैठ के पढ़ाई करते हैं। ये बच्चे
अबे
One hour forty five minute
पढ़ने के बाद पंद्रह मिनट का ब्रेक लेते हैं। नहीं नहीं, हमारे जैसे नहीं है कि सात घंटे तक एक ही कॉपी के पन्ने को घूरे जा रहे हैं, उसमें भी कुछ याद तो हो नहीं रहा है। उल्टा सात घंटे लगातार घूरने से पेपर के आर पार अलग दिखना चालू हो जाता।
अबे यार भाई सीरियसली भाई।
आर पार दिख रहा है। Super powers.
सुपर स्पोर्टरमैन अबे यार भाई स्पोर्टरमैन की शर्ट भी नहीं है चड्डी और मास्क।
ए अंधे पढ़ ले चुपचाप।
ठीक है मम्मी।
अब मैं ग्रुप स्टडीज़ करता था मेरे दोस्त बंटी के साथ। बंटी बहुत ही भंड बच्चा था पढ़ाई में, लेकिन बंटी ना उन बच्चों में से था जिनके पास कुछ स्पेशल पावर्स होती है।
बट
बंटी पास भी थी घूमी हुई चीज़ें ढूंढ निकालने की। क्लास में किसी की कटर या रबर घूम जाए, बंटी फर्श चाट के पता लगा लेता है कि कहाँ पर है चीज़ें। वो पाँच वाली डॉम्स की रबर तो बंटी सूंघ कर ही बता देता था।
ओ भाई
तुम लोग को आम बात लग रही होगी कि रबर ढूँढने में कौन सी बड़ी बात है, लेकिन मेरे दोस्त क्या तुम्हें पता है अगर क्लासरूम में तुम्हारी रबर एक बार डेस्क से नीचे गिरी ना तो वो इतने टप्पे खाएगी, वो इतने टप्पे खाएगी, वो पचास हज़ार बार टप्पे खाती है और नाइजीरिया के किसी अनजान टापू पे चली जाती है।
फिर नहीं मिलनी भाई।
आम इंसान के बस की बात नहीं है क्लासरूम में रबर ढूंढना, लेकिन बंटी के बस की है। बंटी कहीं से भी आकाश पाताल या भली साइड वाले जनरल स्टोर से ही क्यों ना तुम्हें तुम्हारी रबर सही सलामत लाके देगा। ये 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 हैप्पी शिनचैन म्यूज़िक क्यों बज रहा है भाई यहाँ पे? इतनी अच्छी सुबह नहीं होती यहाँ पे। ये एडिटर किधर है? तेरे सेमड़े, तेरे को बोला ना उल्टे सीधे म्यूज़िक मत लगाया कर वीडियो में, समझ नहीं आती।
भाई
प्लीज़ कोई पुलिस को भेजो, ये मुझे मोमबत्ती के चटके लगाता है। एग्ज़ाम के एक दिन पहले बंटी और मैं साथ में ही पढ़ रहे थे। हम दोनों बहुत टेंशन में थे। मैं इसलिए टेंशन में था क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री में जितनी तेज चीज़ें बदल रही थी उतनी तेज तो मेरी ज़िंदगी में इंसान भी नहीं बदलते। हे दोस्त, क्या तुम मुझे वो कप दे सकते हो? हाँ क्यों नहीं, एक मिनट, ये लो। Thank you. बदल गए, फिर से बदल गए।
ओ भाई
वैसे क्या तुम एक जादू देखना चाहोगे? ये देखो, ये एक पाँच रुपए का सिक्का है और ये
गायब, सिक्का गायब।
अरे बाप रे, कहाँ गया वो सिक्का? वो सिक्का कहाँ गया? और एक सेकंड, वो इंसान किधर गया? और दूसरी तरफ़ बंटी है जो कि एग्ज़ाम के दिन इस टेंशन में है कि उसको पाँच रुपए की बूमर के साथ नरेश भैया ने हैप्पी हैप्पी स्टिकर्स नहीं दिए।
भाई।
हम्म क्या बात हो सकती है? नरेश भी और मेरे तो संबंध भी अच्छे हैं।
क्या?
अरे ओ भंड इंसान, पढ़ाई कर ले वरना बाप मार मार के बूमर बना देगा।
अबे उसमें मारने की क्या बात है?
भाई
दो मिनट रुक। ले बन गया बूमर और बाप मेरा कुछ भी नहीं कर सकता।
भाई
अभी बर्थडे पर साइकिल दिला रहे हैं, उनकी साइकिल पे बैठ के उनका ही घर छोड़ के भाग जाऊँगा।
अबे व्हाट भाई? भाई ये वाली कैप मेरे पास अभी तक है भाई मम्मी ने सिली थी।
वैसे तुझे पता है, अगर तू ये नटराज का स्केल अपनी आँखों पे रखेगा तो तुझे एक अलग डायमेंशन दिखेगा। बस इसी चीज़ से मैं क्लासरूम की खुफिया जगह का पता लगाऊँगा और जब पूरी क्लास लंच करने गई होगी तो मैं साक्षी को लेकर टाइम मशीन में बैठ के कहीं दूर भाग जाऊँगा।
ओ भाई। ओ भाई
अच्छा
हाँ
क्या
अच्छा जी,
हाँ, एक बार और बोला तो तेरा मुँह तोड़ दूँगा।
प्लानिंग है?
अच्छा एक सेकंड, टाइम मशीन मतलब time travel, time theory, Albert Einstein और स्टीफन हॉकिंग्स को जानता है तू?
नहीं तो।
अच्छा है वो लोग भी तुझे नहीं जानते, वरना ये सुनने के बाद तो वो इसी नटराज के स्केल से तेरी नाभि पे इतने चमेट बजाते ना। हैं? बस चमेट बजाते? अल्बर्ट अगर मैं वहाँ पे होता तो उस बच्चे की स्पीड ब्रेकर जैसी नाभि पे अपनी साइकिल का पहिया चढ़ा देता। हाँ, और और मैं होता तो अपनी equation E equals to MC square में से ई और स्क्वायर हटा के उस बच्चे को एमसी बोल देता।
ओ भाई।
सच में अल्बर्ट, तुझे पता है ना मैं तेरे इन्हीं बकवास जोक्स की वजह से पैरालाइज हुआ था।
ओ भाई।
तू मान क्यों नहीं लेता कि तू बहुत ही अनफनी है? अच्छा ठीक है। अल्बर्ट मेरा वो मतलब नहीं था। कम ऑन यार अल्बर्ट, तू हमेशा अल्बर्ट अल्बर्ट सांस नहीं आ रही भाई, उठा दे प्लीज़। मुझे समझ में आ गया था कि बंटी और मेरे बस का नहीं है मैथ्स, इसलिए मैंने अपने एक और दोस्त राजू को फ़ोन लगाया। राजू ना मेरी ज़िंदगी का डेकी सुकी था, मतलब वो बस मेरी ज़िंदगी के पढ़ाई या होमवर्क वाले एपिसोड्स में आता था, बस। इसके अलावा हम एक दूसरे के बारे में कुछ नहीं जानते थे। राजू और मेरी कॉल पर बात हुई।
Hello hello Raju, hello hello, आवाज़ आ रही है?
Raju रा,
राजू हाँ वो ते
राजू बेटे एक पराठा खाएगा कि दो?
अ, मम्मी दो खाऊँगा। हेलो राजू वो बोल
बेटे टमाटर की सब्ज़ी बना दूँ ना?
हाँ मम्मी। हेलो राजू मैं बोल रहा था
बेटे कच्चे टमाटर खाएगा कि पक्के?
ए, कच्चे मम्मी। राजू
बेटे लेकिन पक्के भी तो खाने चाहिए।
फिर पक्के बना दो।
दो दो सब्ज़ी मैं नहीं बनाऊँगी।
राजू ने मुझे कॉल पर बताया कि उसके मम्मी पापा रात में किसी काम से बाहर जा रहे हैं, तो हम रात में उसके घर पढ़ने आ सकते हैं। अब देखो, मैंने और बंटी ने आज तक किसी दूसरे के घर या खुद के घर पर भी रात में कभी पढ़ाई नहीं की थी।
ओके।
भाई हमको पता ही नहीं था कि ऐसा भी कर सकते हैं, हम उतने विकसित ही नहीं थे तब। बंदर के जाने अदरक का स्वाद वाली कहावत हो रही थी हमारे साथ।
भाई।
अरे ये क्या स्वाद है, समझ ही नहीं आ रहा।
हम दोनों को पता तक नहीं है कि रात में पढ़ने के लिए लेके क्या जाना है। बंटी उधर विमल के झोले बाँध रहा होता है।
भाई देख, ये वाले झोले के अंदर अपना किराना है और ये वाले झोले के अंदर नाने मंजन का सामान है। और सुन, ये वाला झोला संभाल के रखना।
नहाने मंजन का। भाई ये क्या करने जा रहे हैं? एक रात के लिए नहाने धोने what the hell?
और सुन, ये वाला झोला संभाल के रखना, इसके अंदर अब
अरे मेरा चश्मा किधर गया? अनुपमा देखते समय यहीं तो उतारा था कि बाहर छोड़ दिया।
अनुपमा देखती थी मैं।
देख के आता हूँ,
देख, इस बैग के अंदर
लेकिन बाहर मेरा चश्मा नहीं है यार। अनुपमा इतना बेकार शो भी नहीं हो सकता कि वो मेरी याददाश्त ही मिटा दे। एक बार और देख के आता हूँ, एक बार और। मैं पहली बार कब गया, देख के आता हूँ।
देख, इस बैग के अंदर इस बैग के अंदर इस बैग के अंदर अपने पैसे हैं। और तूने मच्छर अगरबत्ती और भाले बंदूक रख ली है ना?
भाले बंदूक क्यों बे?
अरे पागल, उधर शिकारी या भालुओं ने हमला किया तो?
अरे ओ बंटी पगलेट, ग्रुप स्टडीज़ करने जा रहे हैं अमेज़न के जंगलों में नहीं। और बस कर मेरे बाप कितना सामान पैक करेगा, एक रात के लिए ही जा रहे हैं।
हैं?
हम लोग रात में राजू के घर पहुँचते हैं, ऑफ़ कोर्स पढ़ाई का सामान लेके, और एक बड़ी सी पांच लीटर की थम्स अप की बोतल भी लेके, जिसके अंदर थम्स अप भी नहीं है, पानी भरा हुआ है।
ओ भाई।
क्यों? किसी को नहीं पता। बंटी लेके आया था और इस भंड मनुष्य से पूछ रहे तो बता भी नहीं रहा। बाद में राजू ने थोड़ा फोर्स किया तो पता है ये भाग के बाहर गया और बोतल के पानी से एक बकरे को भिगा के आ गया, वो भी ठंड में। और ऐसा भी नहीं कि थोड़ा सा भिगा के आया हो, पूरा पांच लीटर भिगा के आया था। भाई वो थम्स अप की बोतल में पता है कितना पानी आता है, वो घर में गिर जाए तो सुनामी आ जाती है, घर भेजाते हैं भाई लोगों के। मैंने कहा भाड़ में गया यार मैं
भाई पाँच लीटर की आती है क्या? मैंने दो लीटर की देखी है, पता नहीं भाई।
मैंने कहा भाड़ में गया यार मैथ्स, मुझे पहले बंटी के बारे में जानना है। खैर उस रात राजू के घर जो भी चीजें हुई, उस मैथ्स एग्जाम के एक रात पहले जो चीजें हुई, वो अगर मैं तुम्हें इसी वीडियो में बताऊंगा तो ये वीडियो 20 मिनट की हो जाएगी। और 20 मिनट एनिमेशन बनाने के लिए ना ही मेरे पास पैसे है और ना ही तुम्हारे पास टाइम, इसलिए इस वीडियो का मैं पार्ट टू
अबे यार। अरे हमारे पास बहुत टाइम है यार, रुको, इसका सेकंड पार्ट देखेंगे अभी अपन। ओके
मैं और बंटी पूरा दिन बर्बाद करने के बाद रात में करेक्ट नौ बजे राजू के यहाँ पहुँच जाते हैं। इसी सोच में कि
ये तो अच्छा पढ़ता है, हमें भी पढ़ा देगा।
अब देखो, तुम्हारे आसपास की संगति का ना तुम पर बहुत असर पड़ता है।
ऑब्वियसली भाई।
ये चीज़ ना कार्टून्स में भी बहुत अच्छे से दिखाई है। तुमने डोरेमोन में कभी डेकिसुकी को नोबिता और डोरेमोन के पास पाँच मिनट से भी ज़्यादा कभी खड़ा हुआ देखा है? नहीं देखा ना? हाँ, क्योंकि वो निकल लेता है।
भाई सीरियसली भाई। <laughs> मुझे पता है भाई, इनके साथ रहूँगा तो मंद बुद्धि हो जाऊँगा।
हाँ, क्योंकि वो निकल लेता है। उसको पता है कि अगर वो इस नीले गोटे और चिमकांडी चश्मे के साथ पाँच मिनट से भी ज़्यादा रुका ना तो पूरा जीवन मीचैन और सिजुका जैसी छोरियों के पीछे भागने में निकल जाएगा। लेकिन हमारा डेकिसुकी तो पढ़ लिख कर राजा बाबू बनने वाली फैमिली से आता है। इसकी फैमिली से एक और कैरेक्टर ले लो, अपना सिंचैन का कजामा, इसके ही मामू का लड़का है वो भी, एकदम चंट। इसलिए जब भी ये नीला गोटा और चिमकांडी चश्मिश दिखते हैं, डेकिसुकी निकल लेता है।
हेलो सिजुका, क्या तुम मेरे साथ होमवर्क करना पसंद करोगी? हैं? क्यों नहीं डेकिसुकी, वैसे भी मैं इस धूपड़े में भटक ही रही थी। मेरी माँ को लगता है मैं वायलिन क्लास जाती हूँ। <laughs> शिजुका, ओए शिजुका, क्या कर रही
भाई चंड शिज़ुका भाई <laughs> वहाँ को लगता है भाई क्लास जाती है।
क्या कर रही है? अरे नोबिता, मैं और डेकिसुकी अपना होमवर्क करने जा रहे थे। वैसे तो तेरी औकात के बाहर है, लेकिन क्या तुम भी हमारे साथ आओगे? रुको शिजुका, वो क्या है ना, मुझे मेरा बाप जो कि आज तक कभी शो में नहीं दिखाया है, उसका कुछ ज़रूरी काम आ गया है तो मुझे जाना होगा।
ओ भाई।
<laughs> Bye bye. अरे ये तो चला गया। कोई बात नहीं शिजुका, हम लोग भी कबाड़े वाले की दुकान से ही आ रहे थे ये रॉड लेके।
इससे मैं उस जियान की दूँगा।
हाँ नोबिता, ये हाँ ये हाँ नोबिता, मारो जी को।
बहन का खुद को समझता क्या है साला? अबे ओ नीले गोटे, ज़्यादा हिले मत वरना फेंक दूँगा।
भाई वो डोरेमोन को एक चूहे ने पकड़ा हुआ है। भाई क्या हो रहा है इधर?
नोबिता, मैंने तुम्हें बोला ना ये मीचन नहीं कोई दूसरा बिल्ला है। चुप रहे यार डोरेमोन, सारी बिल्लियाँ एक ही होती है। और शिजुका, आओ चलो मेरे घर चलते हैं, हम लोग फ्यूचर में जाके अपना फ्यूचर बर्बाद होते हुए देखेंगे। अरे वाह नोबिता, उसमें तो बड़ा मज़ा आएगा। मैंने कुकीज भी बनाई है। क्या यार शिजुका, दिन भर कुकीज खाते रहती है, इतना मैदा खाएगी तो जियान की बहन जैको बन जाएगी। और मीचन जरा डोरेमोन का ध्यान रखना, वो गोदी में बैठते से ही मूत देता है। नोबिता।
<laughs> तो अब हमारी संगति राजू को लगने वाली थी, तो पढ़ाई तो अब घंटा होनी नहीं थी।
ओके।
मुझे याद है हम लोग ना साढ़े नौ बजे पढ़ने बैठे थे। नाइन फिफ्टी टू पे राजू खुद कॉपी बंद करता है और बोलता है,
हो गया, अब जो होगा देखा जाएगा।
ये सुन के मुझे ऐसा लगा कि भाई बंटी और मेरे में से ना कुछ ना पढ़ने वाली रेडिएशंस निकलती है। हमारी भंड शक्ति इतनी ज़्यादा है कि हमारे साथ कोई पढ़ ही नहीं सकता। हम दोनों ने भी हाँ में हाँ मिला दी थी, क्योंकि हम तो थे ही भंड, हमको तो ना पढ़ने का बस बहाना ही चाहिए था। अब ना हमारे पास पूरी रात पड़ी हुई थी, तो राजू बोला,
चलो टीवी पे भूत के सीरियल्स देखते हैं।
हमने भी कह दी लेकिन राजू के यहाँ ना डिश टीवी लगी हुई थी, डी टू एच।
ठीक है।
जितना बुरा ये नाम है ना, उससे भी ज़्यादा बुरे इस पे चैनल्स चलते थे। और रात में नौ दस के बाद तो सारे चैनल्स पे बस एक ही चीज़ आ रही होती थी, जिन लोगों को नहीं
नाप तोल।
भाई।
पता नापतोल क्या है, ये एक ऐसा भैरन बाज़ार है जहाँ पर जो चीज़ें मिल रही होती है वो किसी को नहीं चाहिए।
ऑब्वियसली भाई, हर एक चैनल पे रात के टाइम पे ये रात क्या भाई, सुबह सात आठ बजे तक आता था। मैं संडे को सुबह जल्दी उठता था ताकि मैं सर डोरेमोन ये कार्टून वगैरह अपने देख पाऊँ। तुम सोच रहे हो मैं छह बजे उठ के वेट कर रहा हूँ कब ये नाप तोल जो बेच रहे हैं भाई, सब खत्म होगा। और मैं अपने कार्टून आराम से देख पाऊँगा। बट नहीं।
जिन लोगों को नहीं पता नापतोल क्या है, ये एक ऐसा भैरन बाज़ार है जहाँ पर जो चीज़ें मिल रही होती है वो किसी को नहीं चाहिए, लेकिन उन चीज़ों के साथ जो फ्री में मिल रहा होता है वो सबको चाहिए।
यस
आज हम आपके लिए लेके आए हैं ये बाबा जी का चूरन,
अरे लेकिन मुझे चूरन नहीं चाहिए।
और इस चूरन के साथ आपको मिलेगा ये हेयर ड्रायर बिल्कुल मुफ़्त,
अरे लेकिन मुझे वो हेयर ड्रायर चाहिए।
मात्र साढ़े छह हज़ार रुपए में।
अरे लेकिन ये थोड़ा महँगा सौदा नहीं है। लेकिन यार ड्रायर का तो कोई पैसा ही नहीं है, वो तो मुफ़्त में मिल रहा है। मैं मुफ़्त की चीज़ें नहीं जाने दूँगा।
नापतोल वाले कभी नहीं चूकते ऐसी चीज़ें लाने में जो किसी को नहीं चाहिए।
अबे what?
तो मिडिल क्लास मंगलवार आने वाला है, जिसमें हम स्पेशली मिडिल क्लास फैमिली को चीज़ें बेचेंगे। तो कुछ बताओ आइडिया।
सर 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 अपन बुलेट प्रूफ जैकेट बेचे।
शामी एक बात बता, सलीम तू मिडिल क्लास फैमिली से आता है, है ना?
सलेंद्र सर सलेंद्र। हाँ जी सर।
कितना कमाता है तेरा बाप?
बीस हज़ार रुपया सर।
तो ये तुम चाहते हो कि चोर पच्चीस हज़ार की बंदूक लेके तुम्हारे बाप के बीस हज़ार रुपए छीनने आए? भाग यहाँ से, हट! मिडिल क्लास फैमिली को बुलेट प्रूफ जैकेट बेचेंगे। देखिए कभी बाप ने बुलेट।
आ, सर इस गरीब पे टाइम वेस्ट करने से अच्छा मेरे पास एक आइडिया है, क्यों ना हम बुलेट प्रूफ चड्डी बेचें
ये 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 होते हैं आइडियाज़, क्या बात करी है।
और सर हम उस चड्डी में ब्लूटूथ स्पीकर भी लगा देते हैं।
तेरा तो प्रमोशन पक्का।
भाई what?
नाप तो लेके आया आपके लिए बुलेट प्रूफ चड्डी, जिसको पहनने के बाद आप पर तो लड़कियाँ मरेगी, लेकिन आप किसी के बाप से नहीं मरेंगे। इस चड्डी के अंदर आपको मिल जाता है एक ब्लूटूथ स्पीकर जो कि रिकॉर्ड करता है आपके सारे खुशियों के पल। आइए जरा इन भाई साहब के खुशियों के पल सुनते हैं।
और मेरा खाना किधर है?
आप जरा कम पिया कीजिए ना, घर में राशन के पैसे नहीं बच रहे हैं।
भाई उसकी चड्डी बोल रही है।
अरे चल, मेरा पैसा है, जितना पीना होगा उतना पीऊँगा। हट! और और ये क्या बकवास खाना बनाया है? हट! ज़्यादा रोना आ रहा है हाँ? हाँ?
पापा आप मम्मी को ऐसे नहीं मार सकते।
अरे चल लेंडी, एक उल्टे हाथ का सपेटा मारूँगा ना।
I hate you, I hate you.
भाई what?
ज़्यादा समझ में आ रही है, रुक अभी।
भाई।
क्या खुशियों के पल थे। भगवान ऐसी खुशी सभी को दे।
खुशी हो गई भाई।
और अभी खरीदने पर आपको इसके साथ ये जूस मेकर भी मिलेगा।
ओके अगली एनिमेशन।
तो आज से कुछ समय पहले, मतलब एक साल पहले, मैं और मेरे ऑनलाइन दोस्त रोज की तरह किसी फालतू चीज़ पे आर्ग्यूमेंट कर रहे होते हैं कि क्यों हाथी कूद नहीं सकते और कैसे अगर तुम कंबल से पैर बाहर निकाल के सोते हो तो कोई मॉन्स्टर या चुड़ैल आके तुम्हें कच्चा चबा जाएगी, पर अगर तुम पैर अंदर करके सोते हो तो तुम्हारा कोई कुछ नहीं करेगा।
फिर पैर अंदर कर लिया। तू तू अगली बार मिल, बताता हूँ तुझे। चैन से सोएगा ना अब तू। ले तेरा लाइट ऑन कर दिया, अब ठंड में बिस्तर से उठना पड़ेगा।
भाई बचपन में यही लगता था भाई। मैं तो ऐसा मुँह भी चादर के अंदर कर लेता था। लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि अगर मैं भूत को नहीं देख पा रहा हूँ तो इसका मतलब ये है कि भूत भी मेरे को नहीं देख पाएगा। <laughs> ये लॉजिक थी भाई मेरे बचपन के।
ले तेरा पंखा भी ऑन कर दिया अब तो।
तो ऐसी किसी बात पे आर्ग्यूमेंट चल रहा होता है तो उसी बीच न जाने मेरे दिमाग में क्या आता है और मैं बोलता हूँ,
है, तुम लोग अच्छे लोग हो, हमें मिलना चाहिए।
ये सुन के भैया सन्नाटा मच गया। हाँ क्या बोला तूने? आयु तुझे पता है ना ऑनलाइन दोस्त कभी मिल नहीं सकते।
इनफैक्ट ऑनलाइन दोस्त जैसी तो कोई चीज ही नहीं होती, हम सब तो रोबोट है।
आयु तू हमारा दोस्त हो ही नहीं सकता, हम जा रहे हैं।
रोबोट है।
फिर उन लोगों ने एक दूसरे के गले में हाथ डाला और न जाने क्यों गुस्से में डोरेमोन का थीम सॉन्ग गाने लग गए, वो भी तमिल में।
What?
கண் சிமிட்டும் நேரத்திலே உலகம் தன்னை நான் மாற்றுவேன்.
क्या? अब नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। सॉरी गाइस, कुछ महीनों से ज़िंदगी थोड़ी सही नहीं चल रही है, इसलिए ऐसे जोक्स आ जाते हैं कभी कभार। खैर सरप्राइजिंगली मेरे ऑनलाइन दोस्तों ने मेरी मिलने वाली बात को सीरियसली लिया और इसी तरह हमारी Mumbai to Goa trip plan होती है, जो कि दिसंबर में थी। तो अब फास्ट फॉरवर्ड करते हैं सीधा दिसंबर तक। ट्रिप का टाइम। तो अब कुछ रीजन की वजह से मुझे मुंबई प्लेन की जगह ट्रेन से जाना पड़ता है। नहीं, मैं एयरपोर्ट पर फटाका लगाता हुआ नहीं पकड़ाया था, थे कुछ रीजन ठीक है, सच में थे। तो मैं रात में ट्रेन में बैठता हूँ और सुबह में मुंबई पहुँच जाता हूँ। अब जो मुंबई पहली बार आता है ना, वो ना अलग अलग चीजों को देख के चौंकता है, जैसे वड्डी वड्डी बिल्डिंग्स, वड्डे वड्डे सुपरस्टार्स।
वही ना भाई।
और इधर मैं जैसे ही मुंबई के स्टेशन पे उतरा,
ओ बहन की एलिवेटर स्टेशन पे वो भी।
<laughs> भाई फ़र्स्ट टाइम भाई मेरे साथ भी ऐसे हुआ था भाई। भाई मैं जब पहली बार ऐसे दिल्ली गया था, मैंने वॉशरूम में वो हवा निकलने वाली मशीन देखी थी, ऐसा हाथ धोने के बाद सुखाने के लिए। भाई उससे कुछ हाथ नहीं सूखते, ठीक है, वो पता नहीं क्यों लगाई हुई है उन्होंने। <laughs> बट मैं देख के शौक था।
सब इसको एस्केलेटर बोलते हैं।
एलिवेटर
मतलब आँखों पे भरोसा ही नहीं हो रहा है। मैंने मम्मी को फ़ोटो खींच के भेजी,
मम्मी एलिवेटर वो भी स्टेशन पे।
भाई साहब एस्केलेटर होता है।
देखो ये हमारे स्टेशन पे नहीं होते हैं, हमें पूरा ब्रिज पैरों से चढ़ना पड़ता है।
वही ना भाई।
और मेरे गाँव के ब्रिज पता है बादलों में होते हैं। वो ब्रिज को इतनी ऊपर होने की ज़रूरत भी नहीं है, उसको किसी इंजीनियर ने भी नहीं बनाया है। ये गाँव के लोगों ने मस्ती मस्ती में उसको इतनी ऊपर तक बना के आ गए हैं। अब वो स्टेशन का ब्रिज ना आउटर स्पेस तक पहुँच चुका है। साला कुली लेके भी जाओगे ना तो थोड़ा ऊपर जाके तुम्हारे कुली को भी कुली करना पड़ जाएगा।
ए, ए, भाई साहब कुली करना पड़ेगा।
हा? अरे किया तो है तुम्हें।
अरे आपको नहीं मुझे कुली करना पड़ेगा। रुको कुली,
हाँ जी भैया।
इन्हें ऊपर तक छोड़ आओ यार।
अरे पागल हो क्या मियाँ, ऊपर तक जाना है तो स्पेस सूट किधर है तुम्हारा? और ऑक्सीजन सिलेंडर लेके आए कि नहीं? ऊपर ऑक्सीजन बहुत कम है, हम लोग क्या बहुत ऊपर खड़े हैं मियाँ। देखो यहाँ से वो माउंट एवरेस्ट भी दिखता है। देखो आज की रात तो हमें ये सीढ़ियों पे ही सो के गुजारनी पड़ेगी। ऊपर पता नहीं कहाँ कहाँ के खूंखार जानवर घूमते हैं। और सबसे जरूरी बात, हम लोगों के बीच में मैं सोऊँगा।
<laughs> बीच में व्हाट क्यों? भाई तू साइड में सो यार।
मुझे मुंबई से अपने स्टेशन जाने में दस घंटे लगते हैं और फिर अपने ही शहर के स्टेशन से घर जाने में पौने सात महीने। अब तुम बोलोगे नॉट योर टाइप, तो, तो बहुत ही विलेज पीपल है। हाँ तो ठीक है हूँ मैं, नहीं होते हमारे यहाँ पे एक्सेलरेशन।
भाई उसको एस्केलेटर
वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
एक्सेलरेशन।
मुंबई जाने से पहले मुझे ऐसा लगा था कि वहाँ पे सब लोग येड़े चाले सीधे चाले इस तरीके से बात करते होंगे, तो मैं भी ना फुल रेडी था।
मचाएँगे।
मैं स्टेशन से बाहर निकला और एक ऑटो रोका। तो सबसे पहले तो मैंने अपनी ट्रेन में खरीदी हुई 24 कैरेट आइस डायमंड चेन आगे करी। मैंने बीस रुपए में खरीदी थी, आगे अपना टाइम आएगा भी लिखा था,
क्योंकि मुंबई में थे यार, थोड़ी अमीरी दिखनी चाहिए। कौन है अंबानी है, किधर रहता है वो, है क्या उसके पास ये?
तो वो ऑटो वाला पूछता है किधर जाओगे? इधर मैं फुल मुंबई के स्वैग में।
क्या बोलते हो ऑटो वाले चाचा, अंधेरी चलोगे क्या? चलो ना मचाते ना अंधेरी में चल के।
अंध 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 अंधेरी में तुम उजाला लेके आओ।
ऑटो में क्यों बैठे हो, लैम्बोर्गिनी लाओ। ये अंधेरी में तुम आओ।
ओ शिट भाई, मैं बता रहा हूँ इसके बाद पिटाई होने वाली है इसकी।
क्यों चाचा? अरे भाग भाग जल्दी भाग। मादर है, कड़कती धूप में मुजरा दिखा रहे हो मेरे को।
भाई बोला था मैंने।
अभी भी ज़्यादा दूर नहीं गए, ऑटो से चीप सकता हूँ।
हम लोग हमारे मुंबई के अपार्टमेंट आ जाते हैं, वहाँ पर थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, क्योंकि स्टेशन से अपार्टमेंट तक तो हम भगते भगते आए थे। वो ऑटो वाला पीछे पड़ा था ना।
क्यों पीछे पड़े हो हमारे? जाओ ना।
<laughs> नहीं मज़ाक कर रहा हूँ।
बिल्डिंग तक।
सात सौ रुपए की टैक्सी करनी पड़ी थी अपार्टमेंट तक। सात सौ रुपए की। सात सौ रुपए पता भी है कितने होते हैं? सात सौ रुपए में पता है तुम मुंबई में क्या क्या कर सकते हो? तुम कर सकते हो सात सात सौ रुपए में तुम
कुछ नहीं कर सकते भाई।
तुम सात सौ रुपए में वापस उसी टैक्सी में बैठ के स्टेशन जा सकते हो।
भाई साहब मैंने 750 कर लिया है रेट।
कितनी महँगी है मुंबई। <laughs> तो अब मैं और मेरा दोस्त डेस्क हम लोग हमारे बाकी दो दोस्त से पहले आ गए थे। तो अब हमारे पास कुछ करने के लिए नहीं था। तभी मुझे मेरी एक फीमेल फ्रेंड ने मॉल में मिलने बुला लिया। तो हम लोग जाते हैं मिलने, वापस सात सौ लगा के। <laughs> ये मुंबई भी ना। तो मेरी दोस्त ने ना मुझे एक मूवी देखने बुलाया था, अवतार। मूवी में ज़्यादा कुछ खास था नहीं, कुछ नीले लोग नंगे होके पानी में भाग रहे होते हैं रोबोट मशीन से बच के।
भाई एक्चुअली भाई यही था भाई उस मूवी में।
ये मूवी मैंने थ्री में
कोई पानी के ऊपर नाच रहे कोई पानी के नीचे नाच रहे।
ये मूवी मैंने थ्री में देखी थी, ज़्यादा कुछ चेंज नहीं हुआ। अब बस वो नंगे लोग मेरे साइड से निकल के भग रहे थे। हम ये जंग जीत के रहेंगे।
ए, सर वो सब तो ठीक है, वो आदमी कौन है? हम्म हम्म।
अरे वो हमारी मूवी देख रहा है थ्री में।
<laughs> उसे तो मज़ा ही आ जाएगा जब हम सब नंगे होके उसके सामने से भागेंगे। मेरी बात सुनो सब लोग, हम लोग उसके बहुत पास से भागेंगे लेकिन उसे टच नहीं करेंगे।
<laughs> जिमी मैंने तो अपने हाथ भी गीले कर लिए सूसू से। जैसे ही मैं नंगा होके उसके पास से भगूँगा, अपने हाथ उस पर लपलपा दूँगा। छींटों से उसे लगेगा मूवी और रियल है।
मेरी जिस फ्रेंड ने मुझे मॉल में बुलाया था उस दिन उसका बर्थडे था और मैं इधर बेशरम बेहया खाली हाथ गया था। बिल्कुल उस लेंडू बच्चे की तरह जो बर्थडे पार्टी में खाली हाथ आ जाता है। फ्री का नमकीन और केक दे दो बस उसे।
भाई भाई मैं ही हूँ भाई मैं ही हूँ। भाई मेरे को अब बुरा लगता है यार क्यों जाता था मैं बिना गिफ्ट के? मैं अभी तक चला जाता हूँ यार। बट नहीं भाई आगे से और नहीं। भाई एटलीस्ट एक की दो वाली टॉफी ले जाओ यार। <laughs>
तो ये बच्चा इधर मैं था। चीज़ें अभी इधर खत्म नहीं हुई है। उस बंदी ने फिर मुझे गिफ्ट दे दिया। चीज़ें अब सीरियस हो गई है।
दुनिया का सबसे बड़ा क्राइम इधर, ठीक है इधर है।
और फिर आता है किसी के बर्थडे पे उनसे ही गिफ्ट ले लेना इधर। पहले तो मुझे समझ में नहीं आया कि ये बंदी मुझे टॉन्ट मार रही है कि सच में गिफ्ट दे रही है। मुझे उस समय इतनी ज़्यादा शर्म की अनुभूति और आभास हो रहा था, मेरा मन कर रहा था उठ के भग जाऊँ वहाँ से।
अरे वो अरे वो बाहर बहुत गर्मी है ना, इसलिए मैंने सोचा फ्राइड स्प्राइट पी लूँ आके। और पेरी पेरी फ्राइज भी मेरे फेवरेट है। हम्म।
क्या कर रहा है भाई? ओ what
देखो, अगर उस टाइम मैं चाहता तो अपने पीछे वाले जेब से बटवा निकाल के एक पचास का करारा नोट और एक रुपया लगा के बड्डा लिफाफा बना के उसे दे देता, लेकिन मैं कोई अस्सी साल का दादाजी नहीं हूँ और वो भी मेरी पोती नहीं है, तो अब मैं कुछ कर नहीं सकता था, इसलिए मैंने बेशर्मों की तरह उसका गिफ्ट ले लिया और कमियाँ भी निकाल रहा हूँ।
घड़ी तो अच्छी लाई हो तुम, लेकिन फास्ट ट्रैक की लाती तो
अच्छी है घड़ी।
अबे यार। भाई उसके बर्थडे में वो खुद गिफ्ट दे रही है ऊपर से फास्ट ट्रैक अबे यार।
Oh shit. Okay so इसी के साथ I guess आज की वीडियो के लिए काफ़ी ज़्यादा हो गया है। एंड अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई हो तो तुम्हें पता है क्या करना है। लाइक शेयर शेयर सब्सक्राइब और मैं तुम लोग से मिलूँगा आगे और भी शानदार वीडियोस में। Till then bye.